जय श्री राम। मेरा आज का ये वीडियो मेष राशि के जातकों के लिए बहुत ही खास है। इस वीडियो में हमारी चर्चा रहेगी कि आने वाला महीना सितंबर दो हज़ार तेईस आपकी राशि के लिए कैसा है। यानी ये हो गया राशि पर आधारित मासिक राशिफल, मंथली प्रेडिक्शन या मंथली हॉरोस्कोप, हम इसको अलग अलग भाषाओं में इसको कहते हैं। आइए शुरुआत करते हैं आज के इस मुख्य वीडियो की कि महीना जो अगला आ रहा है सितंबर का, वो आपके जीवन में कैसा रहेगा। जीवन की सभी चीज़ों को लेकर उसमें बात होंगी। आपका स्वास्थ्य सम्मान, आपका एनर्जी लेवल, आपका विवाह, वैवाहिक संबंध, आपकी एजुकेशन, आपकी यात्राएं, आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपकी संतान, आपकी इनकम, आपका पैसा, सब कुछ, क्योंकि कोई ना कोई ग्रह किसी ना किसी रूप में आपको कुछ ना कुछ देने वाला है। अब वो उस चीज़ को, उस स्थिति को कितना बखूबी निभा सकता है, वो सब कुछ हम यहाँ इस वीडियो में विस्तार से चर्चा करने वाले हैं। इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहें, जिससे आपसे कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी ना छूट जाए। देखिए, सबसे पहले ग्रहों की स्थितियों को आप सामने देख रहे होंगे कि जब जिस दिन एक सितंबर दो हज़ार तेईस है, उस दिन ग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार है कि गुरु राहु आपकी राशि के अंदर चल रहे हैं और गुरु चार सितंबर को वक्री हो जाएंगे। ये काफ़ी बड़ा परिवर्तन इस महीने होगा। राशि से चौथे घर के अंदर शुक्र की स्थिति है। चार सितंबर को शुक्र वक्री से मार्गी हो जाएंगे। आपकी राशि से पंचम भाव में देखें तो सूर्य स्वराशि के हैं, जो सत्रह सितंबर को राशि परिवर्तन करेंगे और सिंह से निकलकर कन्या में आ जाएंगे। वहीं बुध ग्रह जो वक्री होकर पंचम भाव में चल रहे थे, वो सोलह सितंबर को मार्गी हो जाएंगे। राशि का मालिक मंगल छठे घर में बैठा है और पूरे महीने इसी राशि में रहेगा। सप्तम में रहेंगे केतु और एक एक और वक्री ग्रह शनि जो आपके कर्म और लाभ के स्वामी है, वो भी एकादश भाव में रहेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं आज के इस मुख्य विषय की। सबसे पहले मैं चर्चा करूंगा कि स्वास्थ्य और सम्मान आपका कैसा रहेगा। इस महीने आपकी हेल्थ कैसी रहेगी, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका एनर्जी लेवल कैसा रहेगा। ये सब कहाँ से मिलता है? ये सब हमें अपने राशि के लॉर्ड से मिलता है। वो कौन है? वो है मंगल। कि मंगल आपके लिए एक ऐसा प्लेनेट है कि शायद ही एकमात्र ऐसा प्लेनेट है मंगल नौ ग्रहों में जो छठे घर में बैठने के बाद खुश होता है, क्योंकि सिक्स्थ हाउस जीवन में संघर्षों के लिए जाना जाता है, प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जाना जाता है, या कहते हैं जहां से फाइट करके या लड़के जीता जाए वो सिक्स्थ हाउस है। और मंगल को कहा गया सेनापति, इसलिए मंगल के लिए कहा गया कि सिक्स्थ हाउस में मंगल अगर कुंडली में बैठा हो या गोचर में चल रहा हो, राशि का मालिक होके, तो वो अपने आप में एक बेहतर स्थिति है कि ये जो समय है ये आपको एक एक्स्ट्रा एनर्जी लेवल देने के लिए आया है। यहाँ से हेल्थ इश्यूज कुछ नहीं होंगे।
कि राशि का मालिक छठे घर में गया, लेकिन यहाँ से बैठकर वापस आपकी राशि को देखता भी है। यानी मंगल ही एक ऐसा प्लेनेट है जो छठे से बैठ के राशि को देख सकता है और कोई प्लेनेट नहीं देख सकता। यानी इसको एक स्पेशल एस्पेक्ट मिला हुआ है और वो स्पेशल एस्पेक्ट सिर्फ सिक्स्थ हाउस में बैठकर ही काम करता है। इसलिए छठे घर के मंगल की प्रशंसा की गई है कि यह संघर्षों में जिताने वाला है, प्रतियोगी परीक्षाओं में जिताने वाला है, शत्रुओं पर विजय दिलाने वाला है, आपके एनर्जी लेवल को अच्छा करता है, आपके आत्मविश्वास को बढ़ाता है। ऐसा ग्रह ऐसा ग्रह मंगल यहाँ से बैठकर नाइन्थ हाउस को देखता है कि मैं अपने बल पर अपने भाग्य को बना रहा हूँ, मैंने अपने बल पर अपने जीवन में अपने भाग्य को बनाया, हिम्मत की और अपने आप को प्राप्त किया। वापस राशि को देखने का मतलब है कोई हेल्थ इश्यूज नहीं, कोई परेशानी नहीं, शत्रु भाव में बैठा है, शत्रु की राशि में बैठा है, फिर भी शत्रुओं को हराने में सक्षम है। यानी कोर्ट कचहरी झगड़ा झंझट अगर जीवन में कुछ चल रहा है तो उसको सॉल्व करता है। यहाँ से बैठ के बारहवें घर पे दृष्टि दे रहा है, यानी ट्रैवलिंग से लाभ, यात्राओं से लाभ, कभी कभी तो जीवन में परिवर्तन से लाभ होता है। किसी को जॉब चेंज से लाभ मिल गया, किसी को बिजनेस में कोई बदलाव करके लाभ मिल गया, या दूर की यात्रा करने से लाभ मिल गया। यानी एक बहुत अच्छी शुरुआत हमें मंगल की वजह से मिली, जो इस बात को स्पष्ट करती है कि कहीं ना कहीं आपके लिए एक पॉजिटिव स्थितियां आई हैं। वहीं जब मंगल की यही राशि है, जब हम स्वास्थ्य सम्मान की बात करते हैं तो हम गुरु राहु को कैसे भूल सकते हैं, क्योंकि वो आपकी राशि के अंदर है। चार सितंबर को हो गए हैं गुरु वक्री। अब चार सितंबर को गुरु का वक्री होना कहीं ना कहीं आपके लिए और पॉजिटिव है। पहली बात कि मंगल नाइन्थ हाउस को भी देखता है और नाइन्थ लॉर्ड को भी देखता है, गुरु को, यानी गुरु के ऊपर एक पॉजिटिव प्रभाव, गुरु के ऊपर एक और ग्रह वक्री ग्रह शनि की दृष्टि, ये एक और पॉजिटिव प्रभाव इसके ऊपर हो गया। वहीं भाग्य का मालिक वक्री होकर वापस भाग्य स्थान को देखता है, नहीं वक्री ग्रह का मतलब होता है ग्रहों की प्रबलता, वक्री ग्रहों का मतलब होता है ग्रहों का मजबूत होना, और गुरु ग्रह अपने आप में एक बहुत मजबूत है। गुरु ग्रह की संबंधित जानकारी मैंने अपने पिछले वीडियो में दी थी, अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसको देख लीजिए, क्योंकि आपको वहां से बहुत सारी मुख्य जानकारी मिलेगी। लेकिन यहाँ भाग्य स्थान का स्वामी का वक्री होना आपके लिए एक शुभ स्थिति को बताता है। इसको विस्तार से समझने के लिए आप वीडियो देखिएगा। अब सप्तम भाव, जहां से हम विवाह और वैवाहिक जीवन का विचार करते हैं, सप्तम भाव पे केतु बहुत समय से गोचर कर रहा है और केतु भी यहाँ शुक्र की राशि में है, इसलिए शुक्र के फल देगा। सातवां घर जीवन में पब्लिक इमेज, पद प्राप्ति और विवाह वैवाहिक जीवन के लिए देखते हैं। सेवंथ हाउस का मालिक शुक्र वक्री होकर चौथे घर में दिग्बली होकर बैठा है, जिसको आयु के और स्वास्थ्य के लिए शुभ माना गया है। यह आपको जीवन में पॉजिटिविटी देता है। चौथे घर में शुक्र बैठा हुआ हो तो इसको कहते हैं दिग्बली शुक्र। दिग्बली का मतलब है ये आपके सुख साधनों में वृद्धि करता है। वाहन खरीद सकते हैं, कोई इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स खरीद लिया, परिवार के अंदर सुख शांति हो गई, इस तरीके की स्थितियां। वो धन का मालिक भी होकर शुक्र यहाँ बैठा है, इसलिए धन के लिए पैसे के लिहाज से शुभ हो गया। वो सप्तम का मालिक होकर केंद्र में चर राशि चंद्रमा की राशि में दिग्बली है, इसलिए विवाह और वैवाहिक संबंधों के लिए स्थिति शुभ हो गई।
और यही शुक्र अगर आप देखेंगे तो चार सितंबर को ये मार्गी हो रहा है, यानी फिर ये चलेगा सीधी चाल और ये कर्क राशि में ही रहेगा। यानी अगर विवाह और वैवाहिक संबंध को लेकर कोई तनाव है, कोई परेशानी है, कोई रिश्ता नहीं बन पा रहा, कोई बात नहीं बन पा रही या रिश्ते की बात बनते बनते रुक रही है, तो वो उससे संबंधित स्थितियों में ये शुभ फल देने वाला हो जाएगा। यानी यहाँ पर बैठा हुआ शुक्र आपके लिए एक अति शुभ स्थिति में दिखता है, चाहे धन के हिसाब से हो, चाहे विवाह वैवाहिक संबंधों के हिसाब से। सूर्य बुध की युति आपको पंचम भाव में देखने को मिल रही होगी। अच्छी बात यह है कि सूर्य यहाँ स्वयं अपनी ही राशि में चल रहा है। पंचम का मालिक पंचम में हो तो विद्या, बुद्धि, शिक्षा, संतान के लिए शुभ है, आपके निर्णयों के लिए शुभ है, आपके जीवन में आपको आगे बढ़ाने के लिए ये ग्रह शुभ है, क्योंकि पंचमेश पंचम में है। पंचम भाव लक्ष्मी त्रिकोण है, लेकिन पंचम भाव बुद्धि है। जब तक बुद्धि स्थिर नहीं होगी, बुद्धि ठीक जगह काम नहीं करेगी, तब तक आप जीवन में कुछ अच्छा करेंगे नहीं। और वो सारी जिम्मेदारी सूर्य बहुत अच्छी तरीके से यहाँ निभाता है। अब पंचम भाव में बुध भी बैठा है और वो बुध वक्री होके बैठा हुआ है। सोलह सितंबर को बुध वक्री होगा। क्या कर सकता है ऐसा वक्त बुध? क्योंकि वो छठे घर का मालिक होकर यहाँ बैठा है, इसलिए आपके शिक्षा के अंदर कुछ कंफ्यूजन दिला सकता है। जब तक वो वक्री रहेगा तब तक कहीं ना कहीं आपकी चतुराई से आपको प्रॉब्लम हो सकती है कि मैंने कुछ ज़रूरत से ज़्यादा अपनी होशियारी दिखाने की कोशिश की और मैंने अपनी शिक्षा में नुकसान कर लिया, या मैंने अपने रिलेशनशिप्स में नुकसान कर लिया। अब सत्रह सितंबर को सूर्य का राशि परिवर्तन होकर सूर्य यहाँ आ जाएंगे, यानी पांचवें घर और छठे घर का राशि परिवर्तन राजयोग शुरू हो जाएगा। ये आप नोटिस कीजिए इस बात को कि सूर्य आ जाएंगे बुध की राशि में, बुध सूर्य की राशि में है, यानी सूर्य को और अधिक बल मिल गया। यानी आने वाला समय सत्रह सितंबर के बाद एजुकेशनली ठीक है, कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। बुध भी जो है जब तक मार्गी हो जाएंगे, यानी ये स्थिति एजुकेशनली और अच्छी हो जाएगी, कंपटीशन में विजय दिलवाएगी, सक्सेसफुल हो जाएंगे आप। अपने प्रतियोगी परीक्षाओं में किसी चीज़ की पढ़ाई कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो वो आपके लिए एक बहुत पॉजिटिव स्थिति होगी। और जब सूर्य यहाँ पहुँचेगा तो यहाँ होंगे मंगल, ये होगा मंगल सूर्य का एक राजयोग, क्योंकि मंगल राशि के मालिक हैं, सूर्य पंचम के मालिक हैं, यानी ये एक सुंदर राजयोग धनयोग की स्थिति सिक्स्थ हाउस में आ जाएगी। यानी फिर से मंगल ग्रह को बल मिल गया, फिर से राशि के मालिक को बल मिल गया, तो वो एक बहुत अच्छी स्थिति हमें यहाँ से दिखाई दे रही है। कर्म कराने वाला ग्रह शनि है, लाभ देने वाला भी शनि है, और कर्म और लाभ दोनों का मालिक शनि वक्री होकर वक्री बृहस्पति पर दृष्टि देता है, यानी भाग्य का और कर्म का दोनों का मालिक वक्री होकर मजबूत है। और मैंने हमेशा बताया कि शुभ भावों में, अच्छे भावों में अगर ग्रह वक्री होते हैं तो ये सदैव शुभ फलदायी होते हैं, क्योंकि वक्री ग्रह हमेशा से एक स्ट्रांग प्लेनेट माना गया। हाँ, नियम यही है कि उसके लिए अच्छी जगहों पे वो होना चाहिए।
तो वही शनि का यहाँ से संबंध है, यानी सोर्स ऑफ इनकम लाभ के लिए ठीक है। कुछ समय के लिए देखेंगे तो सूर्य का संबंध यहाँ से बनेगा, क्योंकि सूर्य सत्रह सितंबर तक शनि को देखेंगे, यानी बुद्धि से और ज्ञान से लाभ मिला। पंचम और एकादश एक सुंदर धन योग माना जाता कि जी मैंने सही डिसीजंस लिए, मेरी नौकरी में मुझे तरक्की मिल गई, मेरा व्यापार अच्छा चल गया, मेरी एजुकेशन अच्छी चल गई, या पढ़ाई करते हुए मैंने जीवन में कुछ प्राप्त कर लिया, <clears throat> वो भी हमें यहाँ सूर्य शनि के आमने सामने के होने से दिखाई देता है। यानी शनि प्रोफेशनली भी देखें तो ये महीना बड़ा अच्छा है, क्योंकि मंगल आपके लिए अच्छा, शुक्र आपके लिए बेहतर, धन का स्वामी भी बहुत अच्छा, धन का कारक बृहस्पति अच्छा, शनि बृहस्पति का संबंध बहुत अच्छा, भाग्येश का वक्री होना अच्छा, और मंगल का भाग्य और बृहस्पति दोनों पर दृष्टि देना ये और ज़्यादा पॉजिटिव हो जाता है। यानी मेष राशि के जातकों के लिए ये जो महीना है ये बहुत ही सुंदर है। इसमें आप देखिएगा कि गुरु भी वक्री, शनि भी वक्री, और शुरुआत में देखें तो शुक्र और बुध भी वक्री, लेकिन बाद में शुक्र और बुध हो जाएंगे मार्गी और बृहस्पति और शनि रह जाएंगे वक्री। यानी वक्री ग्रहों का लगातार आपके जीवन में प्रभाव आपके जीवन को एक अच्छी स्थिति की तरफ ले जाता दिखाई दे रहा है। तो ये था मेरा आज का विषय कि मेष राशि के जातकों के लिए सितंबर दो हज़ार तेईस का जो महीना है वो कैसा है। तो अपने आप में एक बहुत शुभ स्थितियां हमें यहाँ दिखाई दे रही है। जय श्री राम।